Hello everyone, Prime Knowlege one eight one में मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम साइंस के चैप्टर पदार्थ की अवस्थाएँ, भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन के बारे में जानेंगे। हमारे चारों ओर स्थित भिन्न भिन्न वस्तुएँ जैसे जल, हवा, नमक, किताब, कंप्यूटर आदि सभी द्रव्य या पदार्थ हैं। प्रत्येक वस्तु जो स्थान घेरती है, जिसमें द्रव्यमान होता है एवं जिसे पाँच ज्ञानेंद्रियों द्वारा महसूस किया जाता है, वह द्रव्य या पदार्थ कहलाता है। जैसे सॉलिड, लिक्विड, गैस। सभी वस्तुएँ चाहे सजीव हो या निर्जीव, पाँच तत्वों से मिलकर बनी है। वायु, जल, अग्नि, आकाश, पृथ्वी। द्रव्य छोटे छोटे कणों से मिलकर बना है। कणों के बीच रिक्त स्थान होता है जिसे अंतराण्विक स्थान कहा जाता है। द्रव्य मुख्यतः दो प्रकार का होता है, परमाणु, अणु। एटम शब्द ग्रीक एटोमोस से लिया गया है, जिसका अर्थ अविभाज्य होता है। तत्व का वह सूक्ष्मतम कण जो स्वतंत्र अवस्थाओं में रह भी सकता है या नहीं भी, उसके रासायनिक गुणधर्मों में भाग लेता है, परमाणु कहलाता है। साधारणतया अणु ऐसे दो या दो से अधिक परमाणुओं का समूह होता है जो आपस में रासायनिक आबंधों द्वारा जुड़े होते हैं। अणु रासायनिक अभिक्रियाओं में भाग नहीं लेता है, वह तत्व या यौगिक का सूक्ष्मतम कण है। द्रव्य मुख्यतः तीन रूप में होता है, ठोस, द्रव, गैस। ठोस की अवस्थाओं में पदार्थ निश्चित आयतन, द्रव्यमान और आकृति रखते हैं। उदाहरण लकड़ी, मेज, पेन, किताब आदि। ठोस असंपीड्य और कठोर होते हैं। प्रबल अंतराण्विक बलों के कारण ठोस बहुत अधिक सघन और उच्च गलनांक वाले होते हैं। ठोसों को दो भागों में वर्गीकृत किया गया है, एक क्रिस्टलीय ठोस और दूसरा अक्रिस्टलीय ठोस। क्रिस्टलीय ठोस ये अत्यधिक संख्याओं से बने होते हैं। क्रिस्टल में अवायवीय कणों का क्रम सुव्यवस्थित होता है। उदाहरण sodium chloride, quartz, diamond, graphite आदि। अक्रिस्टलीय ठोस, इसमें कणों की आकृति नहीं होती है, इनका क्रम व्यवस्थित नहीं होता है। उदाहरण रबर, कांच, प्लास्टिक। अक्रिस्टलीय ठोस को आभासी ठोस अथवा अतिशीतित भी कहा जाता है। बर्फ ठोस है लेकिन यह पानी पर तैरती है। बर्फ का घनत्व पानी की अपेक्षा कम होता है। बर्फ में दुर्बल हाइड्रोजन आबंध के कारण वायु भरी रिक्तियां होती हैं। द्रव अवस्थाओं में पदार्थ की आकृति निश्चित नहीं होती है लेकिन आयतन निश्चित होता है। जिस पात्र में रखे जाते हैं उसी की आकृति ले लेते हैं। उदाहरण जल, तेल, दूध। द्रव में अंतराण्विक बल प्रबल नहीं होते हैं, ये गतिशील होते हैं व आयतन निश्चित होता है। गैस अवस्थाओं में पदार्थ की न तो आकृति निश्चित होती है न आयतन। उदाहरण वायु, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन।
गैसीय अवस्थाओं में अंतराण्विक बल बहुत ही दुर्बल होते हैं और अणुओं के बीच अंतराण्विक स्थान बहुत अधिक होता है। यदि यही कारण है कि ठोस द्रवों की अपेक्षा गैस बहुत अधिक संपीड़ित होती हैं। प्लाज्मा अत्यधिक ऊर्जा वाले और अधिक उत्तेजित कणों से बना होता है। फ्लोरोसेंट ट्यूब और नियॉन बल्ब में प्लाज्मा होता है। उच्च तापमान के कारण तारों में भी प्लाज्मा बन बनता है, जिसके कारण इसमें चमक होती है। बोस आइंस्टीन कंडेंसेट इस अवस्था का नाम सत्येंद्र नाथ बोस, भारत और अल्बर्ट आइंस्टीन के नाम पर रखा गया था। सन 2001 में यूएसए के Erin A Connell, Wolfgang Ketterle और कार्ल ई वेमेन ने बोस आइंस्टीन कंडेंसेशन की अवस्था प्राप्त करने के लिए भौतिकी में नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया था। दो विभिन्न प्रकार के द्रव्यों के कणों के स्वतः अंतःमिश्रण होने की प्रक्रिया विसरण कहलाती है। Thank you.